देश में फैल रहे बर्ड फ्लू की खबर जनता की चिंता बढ़ा रही है महराष्ट में परभणी जिले के मुरूबा गाउं में 800 से जादा मुर्गियों की मौत बर्ड फ्लू से हुई है इनके सेंपल की जाँच में संक्रमन का पता चला दिल्ली में भी सोमवार को बर्ड फ्लूर की पुष्टी हो गई दिल्ली सरकार के पशुपालन विभाग के मुताबिक आठ कहुओं और बत्तकों के सेंपल जाँच के लिए भेजे गए थे पशुपालन और डेरी मंत्रा लेके अधिकारियों की मीटिंग बुलाई है बैटक में वेटरेनरी सर्विसिस की स्थिती और पशुपालन की वैक्सीन की उपलब जिता पर चर्चा की जाएगी दिली डवलप्मेंट ओथॉरिटी के अलग-लग पार्कों में रविवार को 91 कवों और 27 बत्तकों की मोत हो गई संजल लेक के आसपास के इलाकों को अलर्ट जोन घुशित किया गया है महराश्य के परभणी जिला प्रशासन ने मुरूबा गाउं में 8,000 पक्षियों को मारने का फैसला लिया है गाउं के 10 किलो मीटर इलाके में मुर्गियों की खरीत बिक्री पर भी रोक लगा दी गई है गाउं के लोगों की भी मेडिकल जाच की जाएगी उधर मुख्यमंत्री उद्व ठाकरे ने बर्ड फ्लू की समिक्षा के लिए आज मीटिंग बुलाई है आपको बता दें कि अब तक कुल 9 राज्यों में बर्ड फ्लू पहुंचा है जैसे केरल, राजिस्तान, मध्यप्रदेश, हिमाचल प्रदेश, हरियाना, कुजरात, उत्तर प्रदेश, महराश्र और दिल्ली